Hello guys, as soon as I become a quasi sage, I was summoned by the Empress episode 28 में आप सभी का वेलकम। आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा। और साथ ही दोस्तों जो बैकअप चैनल बनाया है उस पर भी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। और अब चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है और अपने हीरो की इस बात को सुनने के बाद में वो बहुत ज्यादा भड़क जाती है और गुस्साते हुए कहती है, अब मैं इसकी ये सब बदतमीजी को और नहीं सह सकती हूँ। और ये कहने के साथ में वो वहाँ पे अपनी पावर को गैदर करना स्टार्ट कर देती है और वहाँ पर अपनी एक टेक्निक को यूज करते हुए अपने हीरो के ऊपर अटैक करके कहती है थ्री थाउजेंड मून शैडो पाम। और उसके ये कहने के साथ में वहाँ पर बहुत ढेर सारे स्पिरिचुअल हाथ अपने हीरो के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ रहे होते हैं। जब अपना हीरो लिनके वहाँ पे देखता है कि मेरी तो साला कोई इज्जत ही नहीं है, ये मेरे ऊपर अटैक करने की कोशिश कर रही है, तभी वो भी अपनी पावर को वहाँ पे रिलीज करता हुआ अपनी स्पिरिचुअल पावर को गैदर करने के साथ में ही एक बहुत बड़ी फीनिक्स बर्ड को बना लेता है और अपनी एक उंगली से उसके पाम की तरफ अटैक करते हुए कहता है, चलो ठीक है, मैं तुम्हारे इस सपने को दूर करता हूँ कि तुम बहुत स्ट्रांग हो। और ये कहने के साथ में ही वो अपनी पावर को वहां पर रिलीज करते हुए कहता है, golden crow yang flame finger. और हाँ दोस्तों, ये क्रो है, फिनिक्स नहीं है। और उसके ये कहने के साथ में हमें दिखाया जाता है एक साइड में उसकी पाम और दूसरे साइड में उसका गोल्डन क्रो, दोनों के दोनों आपस में टकराते हैं। फिर दोस्तों हमें दिखाया जाता है एक साइड से वो जो लेडी होती है वो अटैक कर रही होती है और एक साइड से अपना हीरो अटैक कर रहा होता है और उन दोनों की स्पिरिचुअल पावर आपस में बहुत बुरी तरीके लड़ रही होती है। जैसे ड्रैगन बॉल जी में आपने देखा होगा कि दोनों अपने आपस में ही एनर्जी टकराती है, वैसे यहाँ पे भी उनकी एनर्जी आपस में टकरा रही होती है। फिर हमें कुछ समय बाद का सीन दिखाया जाता है कि वहां पर उन दोनों ने अपनी बहुत ढेर सारी एनर्जी को रिलीज कर दिया होता है और कुछ देर बाद वहां पर उनकी एनर्जी डिस्पेयर हो जाती है। अपने कठोर लौंडे की इतनी पावर को देखने के बाद में वो जो लड़की होती है वो बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाती है, उसके पसीने आ रहे होते हैं और तभी वो गुस्साते हुए कहती है, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मेरा कल्टीवेशन बेस आपसे कमजोर नहीं है, तो अगर ऐसा है तो आप कैपिटल सिटी के अंदर और बाहर जाने के लिए कैसे फ्री हो सकते हैं, क्योंकि सातवें रेल्म के ऊपर के कल्टीवेटर कोई भी कैपिटल सिटी में ड्रैगन एनर्जी के कारण बहुत ज्यादा घायल हो जाएगा। उसकी ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पर स्माइल करते हुए उससे कहता है, अरे पगली, ये तो एक सीक्रेट है, तो इस चीज का मुझे आपको बताने का क्या फायदा है। अपने हीरो की बात सुनने के बाद में वो अपने स्टेट मास्टर के बारे में याद करते हुए कहती है, जिस व्यक्ति ने मुझे आपको मारने के लिए कहा था वो मेरे वर्जिन सेक्ट की सेंट्रेस ली गुआओ गोशी थी। और फिर अपने हीरो से कहती है, मुझे बताओ तुम कैपिटल में कैसे फ्रीली अंदर और बाहर आ जा सकते हो और इस चीज को संभालने में मैं आपकी मदद करूंगी। उसकी ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो ना में सर हिला के कहता है, ना निन्नी ना ना नहीं, मेरा कल्टीवेशन बेस आपसे बेहतर है, इसलिए मुझे आपकी मदद की क्यों जरूरत है? अपने हीरो की बात सुनने के बाद में वो लड़की कहती है, हम्म वैसे बात सही है आपकी, उसके हाथ में सेट का ट्रेजर है और जब तक मैं आपकी मदद नहीं करती कोई भी इसे ढूंढ नहीं सकता और मैं एक सेट की कानून प्रवर्तक हूँ जिसे मैं ढूंढ सकती हूँ। उसकी बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे उससे कहता है, ओहो क्या वह आपके सेट की सेंटेंस नहीं है, तो इसलिए आप इसे निपटने में मेरी मदद क्यों करना चाहती हैं? अपने हीरो की बात सुनने के बाद में वो जो लड़की होती है वो बहुत ज्यादा गुस्से में उससे कहती है, क्योंकि मैं एक बच्ची थी और मैं उससे कहीं ज्यादा स्ट्रांग थी और वो सेंटेंस का पाथ मेरा होना चाहिए, सिर्फ इसलिए कि उसका कल्टीवेशन कम था, मुझसे वो प्लेस छीन लिया और जिस कारण वो कैपिटल के अंदर घुसने में सक्षम थी वो एक बेकार सिचुएशन है, जिस कारण मैं इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करती। उसकी बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे सोचते हुए कहता है, ओह अच्छा तो ये मामला है, अगर ऐसा है तो आपको और मेरे को सच में एक दूसरे के साथ काम करना चाहिए, तो इसलिए मुझे पहले आप सीक्रेट क्यों नहीं बताती? अपने हीरो ने जैसे ये बात बोली होती तभी दिखाते हैं हमको वो जो लेडी होती है वो उसकी तरफ अपने एयर टॉप्स को फेंकते हुए कहती है, आपको लगता है कि इस चीज को चुनना आसान है, मुझे इसकी जरूरत है कि मैंने अपनी आंखों से देखा है कि आपने ड्रैगन एनर्जी को जगाए बिना कैपिटल में कैसे एंटर किया और आपका आगे के सपोर्ट के लिए घोस्ट जेड की इस जोड़ी के माध्यम से किया जाएगा। उस लेडी ने जैसे वहां पर उसकी तरफ फेंका होता है तभी दिखाते अपना हीरो वहां पर हंसते हुए उसके एयर टॉप्स को अपने हाथ से पकड़ लेता है और ये कहने के साथ में हमें दिखाया जाता है अपनी ठरकी लौंडा फिर से अपनी ठरकपन में आ चुका होता है और वो वहाँ पर उसको चुम्मी करने के लिए आगे बढ़ते हुए कहता है, और मुझे ऐसी घोड़ियाँ बहुत पसंद हैं, आप और मैं मानते हैं कि अपने बीच में भरोसा लाने के लिए शादी करना सबसे अच्छा है और वैसे भी कच्चे चावल को पूरी तरह से पकाने के लिए उसे बहुत देर के लिए आग में रखना पड़ता है। उसकी ऐसी हरकत को देखने के बाद वो जो लड़की होती है वो शॉक्ड हो जाती है और जैसे ही अपना हीरो उसके पास में उसको चुम्मी लेने के लिए आगे बढ़ रहा होता है तभी वो वहां पे एकदम से डिसअपेयर हो जाती है और वहां से चिल्ला के जाते हुए कहती है, मेरे लिए बेहतर यही होगा कि मैं यहाँ से जाऊं अब। उसकी ऐसी हरकत को देखने के बाद में अपने हीरो वहां पे बहुत ज्यादा इरिटेट होते हुए कहता है, सच में यार ये औरत बहुत ठंडी है, इससे अच्छी तो मेरी लुओ वे ही है। और अपने हीरो को ये कहने के साथ में ही हमारा सीन शिफ्ट हो जाता है और हमको दोबारा अपने कैपिटल को दिखाया जाता है जहां पर लुओ वेई का पैलेस होता है। वहां पर आने के बाद में अपना हीरो उस लेडी के दिए हुए एयर टॉप्स की तरफ देख रहा होता है और फिर वहां पर उस टॉप्स की तरफ देखते हुए कहता है, यूएलयू सकुरा का कहना है कि मेरे साथ कोई और लेन देन करने से पहले ये पक्का कर लूं कि मेरी ड्रैगन एनर्जी अवेक किए बिना कैपिटल में एंटर करने का एक रास्ता है। तो क्या ऐसा हो सकता है कि ये टॉप्स का जो पेयर है वो यहाँ के पिक्चर्स को वहाँ भेजने में सक्षम हो? और दोस्तों हमें दिखाया जाता है ये सब बातें करते हुए अपना हीरो वहाँ पे पॉटी करने के लिए बैठा होता है और तभी वहाँ पर उन टॉप्स को उछालते हुए कहता है, सकुरा क्या आप देख रही हैं? और दूसरे साइड में उस टॉप्स में से आवाज आती है, तुम कमीने ठरकी हरामी।
और उसके अंदर से जैसी आवाज आती है दोस्तों, हमें अगले पल दिखाया जाता है जहां पर बैठा वो पॉटी कर रहा था, एकदम से वो पूरा का पूरी जगह डिस्ट्रॉय हो जाती है, टूट फूट जाती है और उसके अंदर से एक एनर्जी बाहर की तरफ निकलती है, जिस कारण से टूट जाता है। और साथ ही हमको पता चलता है ये कोई और नहीं होता है, ये वही दो लड़कियां होती हैं जिन्होंने अपने हीरो के ऊपर अटैक किया था। और वहां पर वो निकलने के साथ में ही चिल्ला के कहती हैं, ड्रैगन एनर्जी का दबाव बढ़ रहा है, आह, इससे बचने के लिए तैयार हो जाओ। उन लोग की ऐसी हरकत देखने के बाद में अपना कूल लौंडा वहीं पे बैठे हुए गुस्सा के कहता है, तुम्हें जाना है तो तुम जाओ, मेरी पॉटी करने की जगह को नुकसान क्यों पहुंचाया? क्या तुम जानती भी हो कि जब लोग पॉटी करने के लिए बैठते हैं तो कितने ज्यादा असुरक्षित होते हैं? और दोस्तों हमको दिखाया जाता है अपने हीरो ने जैसे ये बात बोली होती है, उन दोनों भूतों के कारण उसका पॉटी की जगह पूरी की पूरी टूट गई होती है, जिस कारण से वहाँ की पब्लिक वहाँ से निकलते हुए उसको देख के हंसते हुए कहती है <laughs> वहां देखो वो तो एक सच में ठरकी इंसान है। दूसरा कहता है, अरे उसे कोई समझाओ, पॉटी करने की जगह और रास्ते की जगह में कुछ अंतर होता है। जैसे उन लोग ये बात को बोल रहे होते हैं, दूसरे साइड में हमको दिखाया जाता है वहां पर कुछ लोग अपने हीरो की तरफ आ रहे होते हैं और हमें पता चलता है वहां पर सिपाही आ गए होते हैं, जो आने के बाद में चिल्ला के कहते हैं, यहाँ पर गंदगी कौन फैला रहा है। जब अपना हीरो इतने लोगों को देखता है वहां पर, तभी दिखाते हैं वो अपने पॉटी को वहां पे करते हुए छोड़ के एकदम से वहां पे निकलते हुए कहता है, अभी भी काम करना काफी बाकी है, इसलिए मैं चलता हूँ। और फिर हमें दिखाया जाता है ब्रोथल हाउस का सीन दोस्तों, जब वहां पर खूब ढेर सारी लड़कियां नाचा करती थी और वहां पर एंटरटेनमेंट के लिए लड़कियां बांसुरी म्यूजिक मतलब बजाया करती थी। उन सब चीजों को याद करते हुए अपनी हान जियान अपने हीरो से कहती है, मास्टर लिन सच में ये अच्छा नहीं हुआ, मिस्टर लियू ने मंत्री होने के कारण नए रूल्स को निकाला है जिसमें साफ ये बताया गया है स्टेट कैपिटल में दोनों ब्रोथल हाउस को संचालित करने की अनुमति नहीं है और हमारी चैंगफेंग बिल्डिंग पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। हान जियांग की ये बात सुनने के बाद में अपना हीरो उसके एकदम क्लोज आ जाता है और उसको अपनी बाहों में भरते हुए उसे कहता है, फिर अगर मैं तुमको इस चीज के लिए पैसे नहीं देता तो इस चीज का कोई महत्व नहीं है। उसकी बात सुनने के बाद में हान जियांग उससे कहती है, हाँ ये अच्छा नहीं है, तो इसलिए आप मेरी सुरक्षा करने के लिए मुझे कुछ क्यों नहीं देते। हान जियांग ने जैसे ये बात बोली होती, दूसरे साइड में हमको दिखाया जाता है एक सिपाही वहां पर आकर गेट पे जोर से लात मारता है। गर्व देश पर शासन करने में मेल जोल करने वाली सभी औरतें मैजेस्टी एम्परर के शासन काल के दौरान काम नहीं कर सकती। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई एम्परर की आज्ञा को तोड़ने की? सॉरी दोस्तों, मंत्री होता है। उस मंत्री की ये बात सुनने के बाद में हान जियांग को दिखाते हैं, वो डर के मारे बहुत जरा सहम जाती है और वहीं पे अपने सर को झुका के कहती है, मिस्टर लियू ने गलत समझा, ये आदमी इस उपपत्नी का पति है जो कि पूरी तरह से वैध है। हान जियांग की ये बात सुनने के बाद में मिस्टर लियू को दिखाया जाता है, वो अपने हीरो की तरफ उंगली से इशारा करके हंसते हुए कहता है <laughs> अगर ऐसा है तो मुझे इसका पूरा नाम बताओ, मुझसे झूठ मत बोलो, मैं पूरे स्टेट कैपिटल के घरेलू रजिस्ट्रेशन की जांच कर सकता हूँ। अपना हीरो वहाँ पे समझ नहीं पा रहा होता आखिरकार ये सब कर क्यों रहा है ये। और तभी हान जियांग वहाँ पे घबराते हुए कहती है उसका नाम, और अपना हीरो उसको देख के स्माइल कर रहा होता है। और फिर हमें दिखाया जाता है हान जियांग को, वो बहुत ज्यादा टेंशन में हो जाती है, इसका नाम क्या है, और तभी उलुल जुलुल नाम लेते हुए कहती है दायित्व वी कियांग, जियो सुआन। और अपना हीरो वहाँ पर हंसते हुए उसको मना कर रहा होता है कि नहीं, तुम गलत बोल रही हो। और जब वो देखता है कि वो नाम नहीं बता पा रही होती है, तभी मिस्टर लियू अपने सैनिकों को आवाज देके बुलाते हुए कहते हैं, चलो ठीक है, दिन के समय कॉन्कोबाइन का काम करते हुए मैं पहले से ही एक नजर में जानता हूँ कि तुम एक ईमानदार व्यक्ति नहीं हो। फिर टीम मेरे लिए जियान गुओ, बॉन्ड, वेईकांग, जिक्सवान को पकड़ने गई थी। अपना हीरो वहाँ पर उसकी बात सुनने के बाद में एक कप को उठाए हुए होता है और उससे कहता है, गुआंग झेंग के नाम पर भरोसा करके ऐसे काम करते हो जो कि यहाँ की चीजों को बिगाड़ती है, और आप एक सेट के डिसाइपल कहाँ के हैं? हेलो गाइस, आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करिएगा और साथ ही दोस्तों जो बैकअप चैनल बनाया है उस पर भी जाके सब्सक्राइब कर लें। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for.